नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारतिय टेलिवीजन एक्टडिस गुलकी जोशी के सभी सीरियल्स के बारे में दोस्तों गुलकी जोशी ने अपने करियर की शुरुआद 2011 में क्राइम पेत्रोल सीरियल से की थी इसके बाद ये साल 2012 से साल 2013 में सीरियल फिर सुबह होगी में नजराई थी साल 2014 में इन्होंने सीरियल नादान परिंदे घराजा में महर इकबाल अत्वाल का किरदार निभाया था साल 2015 में अदालत सीरियल में इन्होंने एड़ोकेट सुर्णा सबनिस्ट का किरदार निभाया था तो वहीं साल 2015 में सीरियल ये है मोहबते में इन्होंने नेहा वनराज का किरदार निभाया था साल 2015 से 2016 में इन्होंने सीरियल पिया रंग्रेज में अराध्या का किरदार निभाया था साल 2016 में इन्होंने बस थोड़े से अंजाने सीरियल में निशावस्थी का किरदार निभाया था साल 2017 से 2018 में सीरियल पिया अलबेला में नैना गोईल का किरदार निभाया था साल 2018 में इन्होंने सीरियल लाल निश्क में कामना का किरदार निभाया था साल 2019 में सीरियल हम साथ साथ है में इन्होंने अर्चना का किरदार निभाया था साल 2020 से 2023 में इन्होंने मैडम सर सीरियल में एसेचो हसीना मलिक का किरदार निभाया था साल 2020 में कुछ स्माइल्स हो जाएं विद आलिया सीरियल में भी ये नज़र आई थी साल 2021 में ये सीरियल हीरो गायब मोड आउन, सीरियल जिद्धी दिल माने न, सीरियल वागले की दुनिया और सीरियल तेरह यार भूमै में भी नज़र आई थी तो वही साल 2022 में ये सीरियल गुड़ नाइट इंडिया में भी देखी गई थी आपको गुलकी जोशी का कौन सा किरदार सबसे जादा पसंद है हमें कमेंड में जरूर बताएं और लेटिस्ट अपडेट के लिए अभी सलिबरिटी टीवी हिंदी चैनल को सब्सक्राइब करें